आज का हमारा टॉपिक है लीज। तो देखिए, जब कोई पर्सन जो है किसी एसेट को, जैसे कि लैंड हो गया, बिल्डिंग हो गया, प्लांट, मशीन या फिर कोई व्हीकल हो सकता है, उसको अगर वो किसी और से अपने लिए यूज़ करने के लिए लेता है तो उस पर्सन को हम जो है लेजी कहते हैं और जिस पर्सन से वो एसेट को लेता है यूज़ करने के लिए उसको हम लेज़र कहते हैं और इस प्रोसेस को हम कहते हैं लीज़। इसका मतलब क्या हुआ कि लीज़ में एसेट जो है जिसकी होती है उसको हम लेज़र कह रहे हैं और जिसने वो एसेट यूज़ करने के लिए ली है उसको हम लेजी कह रहे हैं। और इस प्रोसेस को, यानी कि जब कोई व्यक्ति अपनी किसी एसेट को, अपनी किसी प्रॉपर्टी को किसी दूसरे व्यक्ति को यूज़ करने के लिए देता है एक स्पेसिफिक टाइम के लिए, एक स्पेसिफिक इनकम के बदले में, तो उसको हम लीज़ कह रहे हैं। और यहाँ पर एक लीज़ कॉन्ट्रैक्ट जो है वो बनाते हैं ये दोनों। उस लीज़ कॉन्ट्रैक्ट में सारे के सारे टर्म्स एंड कंडीशन रहती है लीज़ से रिगार्डिंग कि क्या-क्या उसमें टर्म्स एंड कंडीशन हो सकती है, जैसे कि ओनरशिप से रिलेटेड हो सकता है, पीरियड ऑफ लीज़ हो सकता है, time interval for payment of lease money कि कितने टाइम के बाद जो है लीज़ मनी की पेमेंट की जाएगी, रिस्क या मेंटेनेंस प्रोविज़न, और भी कुछ बातें जो इन दोनों को इम्पॉर्टेंट लगे वो इस कॉन्ट्रैक्ट में लिखी होती है। तो कुल मिला के हम ये कह सकते हैं कि ये दोनों जो है लीज़ के अंतर्गत एक कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। डेफिनेशन हमारे पास है James C Van Horne, a contract of lease is a contract whereby the owner of an asset, जिसको हम लेजर कह रहे हैं, grants to another party lessee the exclusive right to use the asset usually for an agreed period of time in return for the payment of rent. अभी अभी जो मैंने एक्सप्लेन किया था डेफिनेशन में वही आ रहा है कि लीज क्या है, ये एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट है दो व्यक्तियों के बीच में, यानी कि लेजर और लेजी के बीच में। लेजर जो है वो एसेट का मालिक है और ये अपना एसेट को यूज़ करने का राइट दूसरी पार्टी को, जिसको हम लेजी कह रहे हैं, दे देता है एक एग्रीड पीरियड, जो भी इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट में डिसाइड किया है उस पीरियड के लिए, और रिटर्न में ये उससे उस एसेट को यूज़ करने के लिए जो है रेंट लेता है। नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक्स ऑफ लीज। तो लीज़ की जो इम्पॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक्स है ये है कि लीज फाइनेंस जो है इसमें जब भी कोई व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति की एसेट लेता या देता है तो वो आपस में कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। तो लीज फाइनेंस जो है वो हमेशा ही कॉन्ट्रैक्ट की फॉर्म में होता है। और लीज कॉन्ट्रैक्ट में दो पार्टी जो है इन्वॉल्व रहती है, एक को हम लेजर कहते हैं जो ओनर होता है, दूसरे को हम लेजी कहते हैं जो उस एसेट को यूज़ करता है। लीज जो है हम यहाँ पर ये भी कह सकते हैं लेजी यहाँ पर एसेट जो है रिक्वेस्ट करके लेज़र से लेता है, क्योंकि मान लीजिए लेजी के पास एसेट होती तो वो क्यों लेता लेज़र से? तो लेज़र से रिक्वेस्ट करके वो उसकी एसेट को यूज़ करने के लिए लेता है एज ए सोर्स ऑफ हम ये कह सकते हैं कि as a source of asset कि वो खुद नहीं खरीद सकता है तो उस एसेट को वो उससे ले लेता है। ओनरशिप जो है यहाँ पर एसेट का लेज़र के पास ही रहता है पूरा लीज पीरियड के दौरान, और जो लेजी है वो सिर्फ एसेट को यूज़ कर सकता है। हम ये भी कह सकते हैं यहाँ पर कि जो लेजी है जब वो एसेट को यूज़ करता है एक स्पेसिफिक टाइम के लिए, तो वो एक टाइम इंटरवल के बाद, जो कि हर महीने भी हो सकता है, छः महीने भी हो सकता है, साल भी हो सकता है, तो जो भी उन्होंने टाइम इंटरवल वहाँ पर फिक्स किया है उसके बाद जो है रेंट या एक अमाउंट जो है पे करता है ओनर को, और ये जो है ये अमाउंट या रेंट लेज़र के लिए इनकम होता है तो लेजी के लिए खर्चा होता है। और ये जो लीज रेंट है इसको हम इनकम टैक्स की कैलकुलेशन करते हुए एक डिडक्टेबल एक्सपेंस मानते हैं, यानी कि जब हम लेजी की इनकम की कैलकुलेशन करेंगे तो वहाँ पर इनकम टैक्स की कैलकुलेशन करने से पहले इस खर्चे को हम माइनस कर लेते हैं, जबकि जो लेज़र है उसको डेप्रिसिएशन अलाउड होता है अपनी एसेट पे, तो वो भी अपना प्रॉफिट कैलकुलेट करते हुए डेप्रिसिएशन को माइनस कर लेता है, तो उसका भी जो है वहाँ पर टैक्स कम हो जाता है। नेक्स्ट है कि डिफरेंस क्या है लीज और हायर परचेज में। हायर परचेज हम पढ़ चुके हैं, तो फर्स्ट जो डिफरेंस है वो ओनर के बेस पे किया जा रहा है कि लीज जो है वहाँ पर ओनरशिप ट्रांसफ़र नहीं होती है लेजी को, जबकि जो हायर परचेज है वहाँ पर जो है लास्ट इंस्टॉलमेंट की जब पेमेंट हो जाती है तो ओनरशिप भी ट्रांसफ़र हो जाती है हायर परचेजर को। टैक्स, तो जो लेजी है जो भी रेंट की वो पेमेंट करता है उसको वो अपने प्रॉफिट एंड लॉस में दिखा सकता है, और जिससे उसका जो टैक्स है लाइबिलिटी, टैक्स लाइबिलिटी वो कम हो जाती है, क्योंकि उसका प्रॉफिट कम होगा तो प्रॉफिट कम पे कम टैक्स देना पड़ेगा। टैक्स एडवांटेज यहाँ पर हायर परचेज के सिस्टम में केवल जो इंटरेस्ट की पेमेंट करता है, यानी कि प्रिंसिपल अमाउंट पे नहीं है, इंटरेस्ट की पेमेंट जो की जाती है उसको जो है वो दिखा सकता है as a expense in his profit and loss. Depreciation, तो लाजी जो है उसको डेप्रिसिएशन का बेनिफिट नहीं मिलता है लीज के अंतर्गत, हायर परचेजर एसेट पे डेप्रिसिएशन का बेनिफिट जो है वो ले सकता है। रेजिडुअल वैल्यू, लेजर को जो है जो भी बाद में रेजिडुअल वैल्यू बचती है एसेट की, जो भी अवशेष बचता है उसके ऊपर राइट होता है, जबकि हायर परचेजर का राइट होता है हायर परचेज के अंतर्गत रेजिडुअल वैल्यू पे। नेक्स्ट है हमारा टाइप्स ऑफ लीज। तो जो लीज है वो टू टाइप की हो सकती है, फाइनेंशियल लीज और ऑपरेटिंग लीज। जो हमारी फाइनेंशियल लीज की हम बात करें तो इसको हम ये कह सकते हैं कि ये एक लॉन्ग टर्म लीज होती है और ये जो भी हमारी एसेट होती है, प्रॉपर्टी होती है या इक्विपमेंट होता है, उसकी पूरी एक्सपेक्टेड लाइफ पे होती है। नॉर्मली एक्सपेक्टेड लाइफ जो है एसेट की, जब हम फाइनेंशियल लीज किसी के साथ करते हैं तो वो पूरी की पूरी उसकी जो एसेट की लाइफ है वो लीज़ के टाइम पीरियड में ही निकल जाती है। और उसके बाद अगर मान लीजिए लीज टाइम पीरियड ख़त्म हो गया तो वो एसेट भी ऐसी एज सच ऐसी होती है कि वो रेजिड्यूअल वैल्यू ही उसकी कुछ हो सकती है, कुछ अवशेष के रूप में। वो ऐसी नहीं होती कि उसको हम फ्यूचर में जो है यूज़ कर पाए, यानी कि एक लंबे टाइम के लिए जो है फाइनेंशियल लीज होती है। और यहाँ पर जो लेज़र होता है वो जो भी उसका टोटल कॉस्ट है एसेट का या जो भी उसके खर्चे हैं वो रेंट के रूप में जो उसको इनकम होती है वहाँ से उसको कवर अप करता है। क्योंकि देखिए जो एसेट खरीद के किसी दूसरे व्यक्ति को यूज़ करने के लिए दिएगा तो खर्चा तो उसका हुआ है, तो उस खर्चे को वो पूरा करता है वहाँ से जो उसको रेंट के रूप में उस एसेट को दूसरे व्यक्ति को देने के बदले में मिल रहा है। जो लेजी यहाँ पर होता है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है एसेट के मेंटेनेंस की और इंश्योरेंस के खर्चों की। और एसेट जो है यहाँ पर लेजी अपनी बैलेंस शीट में नहीं दिखाता, लेज़र के यहाँ ही बैलेंस शीट में जो है ये दिखाई जाती है और इसको हम कैपिटल लीज भी बोलते हैं। सॉरी उल्टा बोल दिया मैंने, यहाँ पर बैलेंस शीट जो है वो लेजी के खातों में दिखाई जाएगी क्योंकि लंबे टाइम तक उसी ने जो है यहाँ पर उसको रखना है। नेक्स्ट है ऑपरेटिंग लीज। ऑपरेटिंग लीज वो लीज है जो कि एसेट की पूरी लाइफ टाइम के लिए नहीं हुई है, थोड़े टाइम के लिए हमने की है, हम थोड़ा टाइम उस एसेट को यूज़ करके वापस जो है वो दे दी जाती है जो भी उसका मालिक है उसको। तो यहाँ पर हम इसको शॉर्ट टर्म लीज भी कह सकते हैं और ऑपरेटिंग लीज भी कह सकते हैं। जैसे ही लीज का टाइम पीरियड एक्सपायर होता है तो लेज़र अपनी एसेट को वापस ले लेता है और लेजी जो है उसके मेंटेनेंस और इंश्योरेंस वगैरह के खर्चे ज़रूर देखता है और ऐसी एसेट जो है वो बैलेंस शीट में भी लेजी के नहीं दिखाई जाती। तो यहाँ पर डिफरेंस हम देख सकते हैं फाइनेंशियल लीज और ऑपरेटिंग लीज के बीच में। फर्स्ट जो डिफरेंस है वो लीज पीरियड को लेकर के ही हो रहा है। तो जो फाइनेंशियल लीज है वहाँ पर लॉन्ग टर्म टाइम के लिए जो है लीज़ की जाती है और ज़्यादातर एसेट का पूरा टाइम पीरियड उसमें निकल जाता है, पूरा जीवन काल। जबकि जो हमारा फाइनेंशियल लीव्स है वो शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए होती है और वो उसके बाद अपने मालिक के पास जो है वापस एसेट कर दी जाती है या चली जाती है। Termination of lease, financial lease को टर्मिनेट नहीं किया जा सकता बीच में ही, जबकि ऑपरेटिंग लीज को टर्मिनेट किया जा सकता है पहले और बाद में जो भी उन्होंने टाइम फिक्स किया उसके। लाइबिलिटी ऑफ मेंटेनेंस एक्सपेंडिचर के जो भी आपके होते हैं मेंटेनेंस के, रिपेयर्स के, इंश्योरेंस के, उनको जो है लेजी बियर करता है फाइनेंशियल लीज में, जबकि सारे के सारे खर्चे जो है वो लेज़र के द्वारा बियर किए जाते हैं ऑपरेटिंग लीज में। रिस्क ऑफ एब्सोलेंस, अगर कोई किसी तरीके का एब्सोलेंस होता है तो एसेट से रिलेटेड वो लेजी के द्वारा बियर किया जाता है फाइनेंशियल लीज में, जबकि ऑपरेटिंग लीज में ये सारा जो लॉस होता है प्रचलन से रिलेटेड, यानी कि वो एसेट अब यूज़ में नहीं हो सकती, उसकी जगह नई नई टेक्निक्स आ गई है, तो वो लॉस जो है लेज़र का रहता है। Comparison of lease rent with asset cost plus profit.
तो फाइनेंशियल लीज जो होती है, वहाँ पर जो भी रेंट मिलता है पूरा लीज टाइम के दौरान तो उससे जो है एसेट की कॉस्ट को कवर अप करने की कोशिश करता है, जो लेज़र होता है और साथ ही वो उसमें प्रॉफिट ऐड करके मतलब इतना अमाउंट रखता है कि उसकी एसेट की कॉस्ट भी निकल आए और उसको कुछ ना कुछ वहाँ पर प्रॉफिट भी हो। जबकि जो ऑपरेटिंग लीज है, वहाँ पर सिर्फ जो हम कहते हैं कि थोड़े टाइम पीरियड के लिए जो है वो होती है और उससे हम ये नहीं कह सकते कि उससे जो लेज़र है वो अपना एसेट का कॉस्ट भी कवर कर लेगा और प्रॉफिट भी कवर कर लेगा, क्योंकि वो बहुत ही कम टाइम पीरियड के लिए होती है।